Very good evening guys, Berlin this side. Welcome back to another learning video from TradeLikeBerlin. यार Wednesday market के लिए क्या important levels होंगे BANKNIFTY और nifty के लिए वो डिस्कस करने वाले हैं। मेरी क्या एक्सपेक्टेशन है मार्केट से मैं वो बताने वाला हूँ। Let's begin with the video guys. Currently we are looking at NiftyBank and पहले समझ लेते हैं कल के लिए जो लेवल्स दिए थे, that mean फिर nifty एक्सपायरी के लिए जो लेवल्स दिए थे क्या वो आपके काम आए। ओके, यहाँ पे समझने वाली बात क्या है, मार्केट ऑल टाइम हाई के ऊपर खुला। अपन ने जहाँ पे एक्सपेक्टेशंस रखी थी मार्केट यहाँ पे एक डबल टॉप क्रिएट करेगा, मार्केट ऑलरेडी इसके ऊपर खुला। Okay, now the point is all time high के ऊपर खुला तो मार्केट को कंटिन्यू करना था बुलिशनेस, बट यहाँ पे क्या देखने को मिला, प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली एंड थोड़ी बेरिशनेस देखने को मिले मार्केट में। जो मार्केट था वो ऑल टाइम हाई को सस्टेन नहीं कर पाया। ऑल टाइम हाई के जो लेवल था उसमें एक बेरिश कैंडल फॉर्म हुई एंड वो इतनी खतरनाक बेरिश कैंडल थी। अगर मैं आप लोगों को यहाँ से पॉइंट काउंट कराऊं कि ये लेवल टूटने के बाद ये कितने पॉइंट की बेरिश कैंडल थी, अगर ये पूरी कैंडल को देखोगे आप तो ये कितने पॉइंट की कैंडल थी, पंद्रह मिनट में मार्केट साढ़े चार सौ पॉइंट गिरा। That means huge volatility. Okay, now the point is यहाँ पर काफ़ी काफ़ी पैनिक था। Okay, now the point is ये लेवल सस्टेन नहीं किया। अगर आपने यहाँ पे ट्रेड ली होती तो आपको कुछ ना कुछ तो पॉइंट्स मिले होते। ओके, नाउ इसके बाद क्लोजिंग के नीचे एक कैंडल क्लोज हुई, देन मार्केट वापस से रीटेस्ट किया एंड देन वापस से fall. This was the pattern. That means market day lows में क्लोज हुआ है। ओके, मार्केट को बुलिशनेस कंटिन्यू करनी थी। अब जो नेक्स्ट वन टू डे है ना वो काफ़ी कुछ डिसाइड करेंगे मार्केट के लिए। ओके, ये बात यहाँ पे ख़त्म हो जाती है niftyBank की। जो nifty फाइनेंस था, आपको ये चार्ट दे रखा है यार, सॉरी ये मेरे से गलती हो गया, क्या बोलते हैं, मैं काफ़ी सा सॉरी एक सेकेंड, आपको जो कल जो मैंने चार्ट दिया था मेरे हिसाब से मैंने ये चार्ट दे दिया था, ठीक है, आप लोगों को आ, ये वाला चार्ट दिया था मैंने गलती से, so this was the mistake. अगर आपने इसी चार्ट को फॉलो किया होगा तब आपने कुछ ना कुछ तो बनाया ही होगा, क्योंकि इस चार्ट के हिसाब से आपको जो लेवल्स दिए थे वो कंप्लीटली वर्क किए, ठीक है। मार्केट खुला, मार्केट रिजेक्ट किया लेवल्स को, पहला टारगेट, दूसरा टारगेट, ओके, देन उसके बाद फिर से रीटेस्ट मिला, फिर टारगेट मिला। ओके, तो इसको छोड़ दो, क्यों? क्योंकि आ, ये जो nifty फाइनेंस का ये वाला जो चार्ट है ये फ्यूचर्स है, दैट मीन्स जो मंथली फ्यूचर्स होते हैं ना वो है, एंड ये रियल चार्ट है, इसको इसमें देने चाहिए थे, मैं एक मिस्टेक कर दिया, कोई नहीं यार। The point is nifty fifty अब क्या किया यहाँ पे समझ लेते हैं, ध्यान से देखना क्या हुआ है nifty फिफ्टी में वो भी देख लेते हैं। nifty जो था, nifty ने उतनी स्ट्रेंथ लूज नहीं की, दैट मीन्स nifty रेड में क्लोज नहीं हुआ है, nifty क्लोजिंग से सपोर्ट लेकर के मार्केट क्लोजिंग के ऊपर ही क्लोज हुआ है। ओके, कल का और परसों का दिन जो दो दिन है वो इंपॉर्टेंट होंगे, देख लेंगे अपन क्या होने वाला है, ठीक है। अब पॉइंट्स और लेवल्स डिस्कस कर लेते हैं कि क्या लेवल्स जो हैं वो इंपॉर्टेंट होंगे। ओके, मैं इन सारे लेवल्स को एक बार क्लियर कर देता हूँ। जो नीचे के लेवल्स हैं उनको क्लियर नहीं कर रहा हूँ अभी के लिए, बट ऊपर के लेवल को क्लियर कर दिया है मैंने, ठीक है। अब जो लेवल है उनको मार्क कर लीजिए। सबसे पहला एक टिक होगा क्लोजिंग पे, कुछ इस तरीके से। देन उसके बाद जो एक इंपॉर्टेंट लेवल है वो है ये लेवल, इसको मैं मार्क कर देता हूँ एज अ लेवल, तो आपको ज़्यादा क्लैरिटी रहेगा, ठीक है। चलिए, ये आपका कल का सेटअप रेडी हो गया। Now the point is how to trade in this levels, मैं समझाता हूँ, ध्यान से समझना, ठीक है। यहाँ पर मार्केट अगर नीचे खुलता है, ठीक है, मैं एक बार देख लेता हूँ यार कि ग्लोबल मार्केट्स क्या चल रहे हैं, जस्ट ए सेकंड, देन उसके उस हिसाब से मैं आप लोगों को बताता हूँ। वेट करो just two minutes. Okay okay, so Dow Jones near around 205 point, मतलब फ्लैट ओपनिंग है मेरे हिसाब से, ठीक है। गैप अप भी नहीं, गैप डाउन भी नहीं, फ्लैट ओपनिंग देखने को मिलेगा, क्योंकि गैप मार्केट अगर 20 पॉइंट 30 पॉइंट नेगेटिव भी चल रहे हैं तो भी इंडियन मार्केट फ्लैट ही खुलते हैं, ठीक है। तो now the point is market एक स्लाइट गैप अप और फ्लैट खुलने वाला है, छोड़ो जो भी खुलना खुलने दो, ठीक है। दिमाग में रखने वाली क्या बात है, मार्केट अगर यहाँ खुलता है, इसको 15 मिनट की कैंडल से ब्रेक करता है अपसाइड के लिए, तो एक सी ट्रेड लेना है, पहला टारगेट ये होगा। ओके, अब सेम चीज को रिवर्स कर दो, मार्केट अगर इसके ऊपर खुलता है, इसमें रिजेक्शन देता है, ठीक है, रिजेक्शन देता है या फिर एक बेयरिश कैंडल फॉर्म करता है, तो पहला टारगेट ये होगा, दूसरा टारगेट ये होगा। ओके, दिमाग में एक बात ज़रूर रखना कि यार आप लोग लेवल्स में ना सब चीज़ तो सीख रहे हो आप, द पॉइंट इज प्राइस को समझना भी तो सीखो ना। इस लेवल पे प्राइस ये कैंडल अगर फॉर्म कर रहा है तो क्या है, एक बेरिश कैंडल फॉर्म कर रहा है, दैट मींस प्राइस कंफर्म कर रहा है कि डाउन साइड और देखा जा सकता है। तो अपन यहाँ पे क्या करेंगे, पुट पुट साइड का ट्रेड लेंगे, ठीक है। I know एक बार में नहीं, बट धीरे धीरे एक्वायर तो करो नॉलेज को, तभी ना आगे बढ़ेंगे यार, ठीक है। चलिए ये बात यहाँ पे खत्म हो गई। ये BANKNIFTY का जो था अपना वो अपन ने डिस्कस कर लिया। इसके ऊपर सीई ही कंटिन्यू होगा एंड इसके नीचे पीई कंटिन्यू होगा, दिमाग में रखना, ठीक है। एग्रेसिव सीई, एग्रेसिव पीई, बात खत्म। नाउ द पॉइंट इज, जो नेक्स्ट चार्ट है उसको देख लेते हैं एक बार, आप इनको स्क्रीनशॉट ले लीजिए, देन अपन कंटिन्यू करते हैं। Okay, one two three, I hope आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। ये nifty फिफ्टी का चार्ट है। nifty फिफ्टी के लिए क्या इंपॉर्टेंट लेवल होंगे, nifty फिफ्टी के लिए मैं सारे लेवल्स को एक बार डिलीट कर रहा हूँ। यहाँ पर जितने भी लेवल्स थे अब मैंने सब डिलीट कर लिए हैं। अब आपको जो क्लोजिंग है उस पर एक मार्क रखना है, देन उसके बाद जो दूसरा इंपॉर्टेंट लेवल है वो रहेगा ये लेवल एंड जो तीसरा इंपॉर्टेंट लेवल रहेगा वो रहेगा येलो, ठीक है। चलिए, एक काफ़ी प्यारा रेंज यहाँ पे बना हुआ है, दिमाग में रखना इस चीज़ को। मार्केट इसके नीचे खुलता है, पंद्रह मिनट की कैंडल इसके ऊपर क्लोज करता है, पहला टारगेट ये। मार्केट अगर इसके ऊपर खुलता है, पंद्रह मिनट की कैंडल इसके नीचे फॉर्म करता है, पहला टारगेट ये, ठीक है। एग्रेसिव सीई, एग्रेसिव पीई, समझ गए बात को। चलिए, कीप थिंग सिंपल, चार्ट्स को क्लियर रखो, ज़्यादा अच्छा सारी चीज़ें समझ में आएंगी। I hope आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। ओके, एज पर मी देखते हैं कल और परसों काफ़ी सारी चीज़ डिसाइड करेंगे एंड मे बी फ्राइडे को एक uh, बहुत प्यारा दिन देखने को मिलेगा जहाँ पे मार्केट कम से कम अगर गिरना होगा तो फ्राइडे को ही हज़ार पॉइंट के आसपास का एक फॉल देखने को मिलेगा। ओके, देखो यार, पैनिक कहाँ पे बनेगा, मैंने आप लोगों को जो लेवल दिया था, ठीक है, nifty फाइनेंस में एक लेवल दिया था आप लोगों को, कौन सा लेवल दिया था, एक सेकेंड, ये जो लेवल है, ठीक है, ये BANKNIFTY में भी समझाया है आपको, nifty फाइनेंस में भी समझाया है एंड nifty फिफ्टी में भी समझाया है, ठीक है। ये एक ऐसा लेवल है जो ये स्विंग का 50% रिट्रेसमेंट है। अब मार्केट यहां से या तो ये ब्रेक करेगा या तो ये ब्रेक करेगा, दिमाग में रखना इस चीज़ को। चलिए क्लोज करते हैं। See you all tomorrow, bye bye, take care guys and have a good day. Just want to stay stick with TradeLikeBerlin. Together we have to go a long way and uh, keep acquiring knowledge. Okay, bye bye.